हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। JTET 2023 होकर रहेगा ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अब छात्र नेताओं के साथ साथ छात्र भी जो बीएड डीएलएड कर चुके हैं वो भी आंदोलन से जुड़ रहे हैं, महिलाएं भी जुड़ रही है और छात्राएं भी जुड़ रही है। और फाइनली एक विधायक हैं और इन्होंने क्या कहा ये देखिए, विनोद कुमार सिंह विधायक हैं, सभापति हैं ये, और इन्होंने कहा कि भैया झारखंड में सात सालों से JTET की परीक्षा नहीं हुई है, ऐसे में एक झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन होना चाहिए, उसके पश्चात जो है बहाली की जानी चाहिए। तो बहाली का नोटिफिकेशन आ चुका है, आपको पता है, ये ऑनलाइन हो भी रहा है। तो खैर उस पर अभी हम लोग जाएंगे नहीं, हम लोगों का काम है, देखिए मैं दो तीन चीज़ें आप लोगों को बताना चाहता हूँ जिसमें खुलकर जुड़िए और इस बात का खास ख्याल रखें कि अपनी एनर्जी को वेस्ट नहीं जाने देना है। अब एनर्जी को कैसे बचा कर रखना है, तो 2016 वाले के मुंह मत लगिए और इनसे जो है झगड़ा मोल लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। एनर्जी मत खर्च कीजिए इनके खिलाफ, ये जैसे भी हैं अपने अपने ही हैं। जी हाँ, मैं बिल्कुल ठीक सुन रहे हो आप, मैं कह रहा हूँ ये अपने ही हैं। अगर बहाली होती है तो फिर JTET 16 वाले आए हमारे साथ, बहाली में प्रक्रिया में शामिल हों और हमारे साथ कंपटीशन करके जॉब ले सकते हैं तो ले जाएं, उन्हें किसने रोका है। मैं तो ऐसा नहीं कह रहा हूँ ना। देखिए संविधान के जो निर्माता हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, उन्होंने क्लियरली मैं आवेदन जो संविधान है उसमें लिख रखा है कि किसी एक के साथ गलत नहीं होना चाहिए। ये बातें मैं बार बार दोहराता हूँ, फिर से दोहराता हूँ। आप सभी देश संविधान से चलता है, उसी के अनुसार अगर किसी एक के साथ भी गलत हो रहा है तो वो गलत है। तो फाइनली देखिए विनोद कुमार सिंह ने क्या मुद्दा उठाया है वो मैं आपको दिखा दूं। यहाँ से देखो, तीन तारीख यानी कि आज को ही इन्होंने जो है लेटर लिखा है। शून्य काल में प्रश्न काल में जो है इन्होंने प्रश्न उठाया है कि झारखंड में सात वर्षों से JTET यानी कि शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन नहीं हुआ है, तो JTET की परीक्षा शीघ्र हो, ऐसा इन्होंने कहा है और इन्होंने अपना सिग्नेचर नीचे किया हुआ है, ये आप देख सकते हो। तो ये बहुत अच्छी बात है कि ऐसे, पहले मैं आपको बता दूं विनोद कुमार सिंह के बारे में, जब झारखंड के शिक्षक शिक्षकों के जो शिक्षा मंत्री थे, क्योंकि उनको लगता था कि झारखंड में सिर्फ पारा टीचर और जो भी जो JTET 16 पास है उन्हीं की समस्या एक समस्या, बाकी तो कुछ समस्या झारखंड में है नहीं, ऐसा जगन्नाथ महतो सोचा करते थे। लेकिन उन्होंने आकलन परीक्षा भी लिया और आकलन परीक्षा के प्रश्न पत्र इतने डिफिकल्ट सेट किए कि पारा टीचर का चयन उसमें नहीं हो पाएगा। बहुत सारे पारा टीचर ऐसे ही बाहर हो जाएंगे, दस प्रतिशत पारा टीचर उसमें जो है सफल हो पाएंगे, बाकी सबका तो बेड़ा गर्क कर ही दिया है। तो बहुत ही बुरे शिक्षा मंत्री साबित हुए थे जगरनाथ महतो, उनकी मृत्यु हो गई है। तत्पश्चात ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन कड़वाई जो वो बोलते हैं ना कि सत्य कड़वा होता है, तो बिल्कुल वैसे ही शिक्षा मंत्री थे जिन्होंने अपने कार्यकाल में सिर्फ और सिर्फ एक आकलन परीक्षा के लिए पारा शिक्षकों को सहमत किया था। बाकी उनके कार्यकाल में कुछ भी ऐसा नहीं हुआ कि उनको याद रखा जाए as a education minister, education minister. तो देखिए यहाँ पे बातें क्या हुई है, हेमंत सोरेन के ऊपर इसी तरह से प्रेशर अगर बनता रहा तो हमारे राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं उनके ऊपर प्रेशर बनता रहा इसी तरह से, तो वो क्या करेंगे, वो चाहेंगे कि भैया ज़्यादा से ज़्यादा वोट इनको मिले। सीधी बात है, सरकारें वोट लेना ही चाहती है कि कैसे करके उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिले। तो इसी तरह से अगर हर विधायक फिर से एक बार प्रेशर बनाए तो हेमंत सोरेन यहाँ पे शायद मान जाएं, और ऐसा हो सकता है कि ये पहले बहाली ही ले लो। मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि बहाली आप मत कराओ, पहले बहाली ही ले लो, उसके बाद छः महीने के बाद आप JTET की परीक्षा करा लो कि जिन्होंने बहाली यानी कि नियुक्ति प्रक्रिया कंप्लीट कर ली है, JTET पास नहीं है तो उनको हटा दिया जाए। अब देखना कुछ लोग कमेंट करेंगे कि भैया ऐसे तो पद रिक्त रह जाएंगे। नहीं, सेकंड मेरिट लिस्ट निकालो, थर्ड निकालो, फोर्थ निकालो, जिनका पहले से JTET क्लियर है या फिर जिन्होंने CTET कर रखा है उनको भी वैलिडिटी दे दो ना, ताकि जेन्युइन कैंडिडेट यहाँ पे आगे आ सके, जिनके अंदर नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होकर नियुक्ति प्रक्रिया को भी कंप्लीट करने का अधिक आई I mean mean, उनके अंदर क्षमता है और JTET पास करने की भी क्षमता है, वही विद्यार्थी यहाँ पे शिक्षक के रूप में नियुक्त होनी चाहिए। और दूसरी बात, आप सभी सहमत करेंगे JTET 16 वाले भी और नए विद्यार्थी भी, कि सैलरी जो सरकार ने कम करी है ना, ये बहुत ही गलत करा है। सैलरी इतनी कम कर दी गई है कि आप बड़े-बड़े जो चपरासी होते हैं ना, बड़े-बड़े पोस्ट पे, बड़े-बड़े कार्यालय में, उनकी आउट की जो करप्शन से जो पैसे आते हैं ना, इससे 10 गुना पैसे आते हैं। तो इतनी कम सैलरी में टीचर कैसे अच्छा पढ़ाएगा, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। इस पे आपका क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। JTET 2023 हो या फिर JTET 2016 वाले और 13 वाले को नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल करके हम लोगों का बेड़ा गर्क हो जाना चाहिए। नीचे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर लिखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक शेयर कीजिए ताकि वो भी सजग रहें, अपने अधिकारों के प्रति जो है सचेत रहें। नीचे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर लिखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कर दें। Thank you so much for watching this video. Have a good day.